नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सभी फीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहल प्याज का उपयोग खाने में तो हम सबी करते हैं सलाद में और सबजी बनाने में प्याज का वैपन से उपयोग किया जाता है लेकिन आपको बता दे प्याज में अच्छे सवाब के साथ ही बहुत ही आउशे दिये गुन भी होते हैं प्याज में विटामिन सी, फाइबर, पोटेशियम जैसे पोशक तत्व भर्थूर मात्रा में मवजूद होते हैं जो शेरियर को सस्त रखने के लिए कापी जरूरी है सर्दी खाशी गले में खराश, एनर्जी यादी के लिए फाइदेमन है प्याज का स्रस और सहयत का मिश्रण इन समश्याओं को आसानी से ठीक करता है किल मुआ सो जैसे परेशानियों से वसने के लिए पानी में प्यास का रस मिलाकर उस्य चेरा धोना शुरू करें अगर आपका पाचन तंत्र कमजोर है और आप बार बार उल्टी रस होते है तो हफ्ते में दो दिन प्यास के रस ले प्यास को दर्द निवारक आउशदी के तरह भी माना जाता है इसकी तश्री थंडी होती है इसलिए जब आप इसे जल्ले हुए इसे पर लगाते है तो इसे आपको ठंड़ा पाउस्ती है प्यास को रात में सोने समय मोजे में रखने के से टॉप्विक तैनी विश्मा प्रदातम मल मुत्र की सहाता से शेरीर से बाहर निकलता है आप प्यास का कैसे इस्तमाल करते हैं हमें कमेट में जरूर बताए उमिद करते ही कि आपको अमारी यह जानकरी पसंन आई होती है, यदि आपको यह जानकरी पसंन आती है, तो कुलपा इस जानकरी को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, ताकि वह भी जानकरी का लाव उटा सके, यदि आप इस जानकरी को Facebook और WhatsApp पर भी शेयर करते हैं, तो लोग इस जानकारी से अउगत हो सकते हैं यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते हैं तो अपनी किमती राय कमिंट बॉक्स में जरूर लिखे और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आपका दिन शुब हो धन्यवाद लोग करना जर लोग दोस्ताइब करना पूले आपका दिन पराद करना अन्यवाद